क्या आप जानते हैं कि कसूरी मेथी में जो कसूरी वर्ड है उसका मतलब क्या है, या फिर कसूरी मेथी क्या होती है? अगर आपको लगता है कि मेथी के पत्तों को सुखाकर कसूरी मेथी बनती है तो आप गलत हैं। चलिए आज के फूड शो में जानेंगे कि कसूरी मेथी के अंदर जो कसूरी वर्ड है उसका क्या मतलब है। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपका ये डाउट क्लियर कर दूं कि अगर आप मेथी के पत्तों को सुखाएंगे तो सूखे हुए मेथी के पत्तों को कसूरी मेथी नहीं कहते। कसूरी मेथी में जो ये वर्ड है कसूर या कसूरी, ये आता है कसूर रीजन जो पाकिस्तान में है। देखिए, पार्टीशन से पहले पाकिस्तान और हिंदुस्तान नहीं था, सिर्फ इंडिया था, मतलब हिंदुस्तान नहीं था पूरा। तो ये जो मेथी की वैरायटी है ये पंजाब रीजन में और राजस्थान रीजन में उगाई जाती थी, और जब पार्टीशन हुआ तो सेम यही कसूर वैरायटी जो या कसूरी वैरायटी है ये पंजाब में भी उगाई जाती है और राजस्थान में नागौर ज़िला है नागौर, तो वहाँ पर भी ये उगाई जाती है। और राजस्थान हिंदुस्तान के अंदर is the highest producer of methi और Hindustan is the highest producer of methi in the world. अब ये जो पर्टिकुलर वैरायटी है over the years Indian farming में जो इतने ज़्यादा एडवांसमेंट हुई है, इसकी और हाइब्रिड वैरायटीज़ निकल आई हैं, लेकिन अभी भी ये जो कसूर वैरायटी या कसौरी वैरायटी है ये अभी भी one of the best quality methi मानी जाती है। इसलिए जब आप बाज़ार से मेथी, सूखी हुई मेथी के पत्ते लेते हैं वर्सेस कसूरी मेथी लेते हैं, तो कसूरी मेथी का मतलब वो पर्टिकुलर वैरायटी है। वहीं पर पाकिस्तान के जो कसूर ज़िला है वहाँ पर अभी भी वो मेथी उगाई जाती है। आई डोंट थिंक वहाँ पर एग्रीकल्चर के अंदर इतना एडवांसमेंट हुआ है, तो शायद वो अभी भी वही स्ट्रेन होगा जो किसी एक ज़माने में प्री पार्टीशन के ज़माने में हुआ करता था। और अगर आपको घर पर मेथी ड्राई करनी है वो बहुत ही आसान होती है। आपको क्या करना है, मेथी लेनी है, उसके पत्ते तोड़ने हैं, धोना है, उसके बाद कपड़े के अंदर उसे पैड ड्राई करना है और उसे फैला लेना है, धूप में रखना है जब तक कि वो क्रिस्प नहीं हो जाती। ऑल्टरनेटिवली आप माइक्रोवेव में भी उसे सुखा सकते हैं, लेकिन धूप सबसे बढ़िया रहती है।